तो क्या आप लोगों ने ये बात कभी सोचा कि Water Hazard इतना पानी लाता कैसे है अपने हाथों से? आखिर वह लहर जैसा इतना पानी कैसे ला पाता है? तो इसके पीछे का जो साइंस है वो आप लोग समझो। आप सभी को पता है कि हमारे इन्वायरमेंट में ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और गाइस कार्बन डाइऑक्साइड पाए जाते हैं। तो आपको पता होगा ऑक्सीजन में और छोटे-छोटे जो एलिमेंट्स होते हैं उनमें कुछ मात्रा पानी का भी होता है। तो वहाँ पर Water Hazard क्या करता है, Water Hazard बाहर का एनवायरनमेंट से एब्जॉर्ब करता है वाटर को। ये हमें कभी भी देखने को तो नहीं मिला, पर इसके पीछे का ये साइंस है कि Water Hazard बाहर से जो है वह एब्जॉर्ब करता है और वहीं से वह पानी को जनरेट कर पाता है। तो इसके पीछे का जो आंसर है वह यही है कि Water Hazard बाहर से एब्जॉर्ब कर कर वह अपने अपोनेंट के ऊपर अटैक करता है। इस तरह के और भी फैक्ट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना।